Hi, this is Manish Sharma, welcome to my YouTube channel. So ये वीडियो में हम लोग एनालिसिस करेंगे Nifty एंड BankNifty का कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए क्या क्या लेवल्स पॉसिबल है। आज अगर आप देखो गैप अप ओपनिंग हुआ Nifty, और मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि अगर गैप अप ओपनिंग हो रहा है तो हम लोग इसको शॉर्ट नहीं करेंगे। 14,500 के ऊपर भी गया, 14,552 तक जाके आया, बट क्लोजिंग जो है 14,500 के नीचे हुआ है। सेकंड हाफ में आज भी हमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला है। अगर हम लोग Nifty का 15 मिनट का चार्ट एनालिसिस करें तो आप यहाँ पर देख सकते हो ये गैप अप ओपनिंग जरूर हुआ, लेकिन ओपनिंग के बाद ही इमीडिएटली इसमें रेजिस्टेंस था 14,500 के आसपास का, 14,520 के आसपास रेजिस्टेंस था और 14,550 का हाई बना के वापस इसमें फॉल हमें देखने को मिला। सेकंड हाफ में वापस हमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है। आज अगर आप देखो रेंज काफ़ी छोटा था Nifty का, स्टार्टिंग का जो एक घंटे का मूवमेंट हुआ उसके बाद कंप्लीटली एक रेंज बाउंड मार्केट में देखने मिला, साइडवेज मार्केट देखने मिला, लेकिन एक प्रॉफिट बुकिंग हमें देखने को मिला सेकेंड हाफ में। और इसने जो सपोर्ट लिया वो इसी लेवल के आसपास लिया है, 14,440 के आसपास। यहाँ पर आप देख सकते हो ये लेवल जो है यहाँ पर इसने सपोर्ट लिया इंट्राडे में, और एग्जैक्टली ये लेवल पे सपोर्ट लेने के बाद थोड़ा बहुत हमें बाउंस बैक देखने को मिला है। यहाँ पर आप देख सकते हो एक छोटा सा रेंज बन चुका है Nifty का, 14,550 से लेके 14,450, ये 100 पॉइंट का एक रेंज बन चुका है Nifty में। कल के सेशन में आपको ये लेवल्स पे काफ़ी ज़्यादा ध्यान देना है। 14,550 के अगर ऊपर जाता है तो आपको बाइंग की तरफ ज़्यादा ध्यान देना है, क्योंकि फिर ये पूरा गैप ये फिलअप कर सकता है 650 तक। तो 14,550 के ऊपर हम लोग बाइंग की तरफ ज़्यादा ध्यान देंगे, और अगर 14,450 अगर टूटता है तो वापस हमें यहाँ पर जो फॉल देखने मिला था सेम एग्जैक्टली फॉल हमें यहाँ पर भी देखने मिल सकता है। सो 14,440 उसके नीचे हम लोग शॉर्ट की तरफ ज़्यादा ध्यान देंगे और 14,550 के ऊपर हम लोग बाइंग की तरफ ज़्यादा ध्यान देंगे। अभी फिलहाल जो है Nifty एक 100 पॉइंट के रेंज में फंस चुका है 14,450 से लेके 14,550 की रेंज में। BankNifty मैंने आपको कल बताया था कि एक डाउनवर्ड चैनल में ट्रेड कर रहा है। आज भी अगर आप देखो गैप अप ओपनिंग जरूर हुआ, हाई के लेवल से हमें 300 पॉइंट का फॉल देखने मिला है। 32,600 का हाई बनाने के बाद भी 32,200 तक का इसने लो बना दिया और 32,290 के आसपास ये क्लोज हुआ है। BankNifty में हमें अभी भी ऊपर के लेवल पे सप्लाई देखने को मिल रही है। जब तक 32,500 के ऊपर क्लोजिंग नहीं देता, जब तक 32,500 के ऊपर सस्टेन नहीं करता, तब तक आपको इसमें बुलिश पोजीशंस नहीं बनाना है। 32,000 के नीचे अगर गया तो हम लोग इसको शॉर्ट की तरफ ज़्यादा ध्यान देंगे, क्योंकि 32,000 एक साइकोलॉजिकल नंबर है, साइकोलॉजिकल लेवल है, काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल है। 32,000 से लेकर 32,500 ये 500 पॉइंट का जो रेंज है ये नो ट्रेडिंग जोन है BankNifty के लिए। 32,500 के ऊपर अगर सस्टेन करेगा तो हम लोग बाइंग की तरफ ज़्यादा ध्यान देंगे। 32,000 के नीचे अगर जाता है, 32,000 के नीचे अगर ट्रेड करने लगता है, सस्टेन करता है, तो हम लोग एग्रेसिवली शॉर्ट पोजीशंस बना सकते हैं। किसी भी तरफ आप ट्रेड ले रहे हो, 100-150 पॉइंट से ज़्यादा का स्टॉप लॉस मत रखना।
32,000 के नीचे सेलिंग की तरफ ज़्यादा ध्यान देना है, 32,500 के ऊपर बाइंग की तरफ ज़्यादा ध्यान देना है। अभी फिलहाल आपको वेट एंड वॉच करना चाहिए क्योंकि ये 500 पॉइंट के रेंज में BankNifty भी फंस चुका है। अगर आप BankNifty का 15 मिनट का चार्ट देखो तो एग्जैक्टली इसने ये जो गैप था ये गैप इसने फिलअप किया और एग्जैक्टली ये गैप के आसपास इसने रेजिस्टेंस लिया है और उसके बाद सेकंड हाफ में हमें फॉल देखने को मिला है। स्टार्टिंग का जो फर्स्ट मोमेंट था, तीन चार कैंडल जो ग्रीन कैंडल बनाया, उसमें मैंने एक पुट सेल का भी ट्रेड दिया था। मैं, मैं आपको Telegram चैनल के मैसेजेस भी बताता हूँ तो आपको समझ में आएगा हम लोगों ने क्या ट्रेड्स लिए थे आज। सेकंड हाफ में आप देख सकते हो यहाँ पर हमें एक शार्प फॉल देखने को मिला, प्रॉफिट बुकिंग हमें देखने को मिला। कल के लिए आपको ये ट्रेंड लाइन के ऊपर काफी ज्यादा ध्यान देना पड़ेगा। यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो लो है और ये जो लो है इसको ज्वाइंट करके यहाँ पर मैंने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया है, सिंपल ट्रेंड लाइन बनाया। 32,000 के नीचे अगर चाहता है BankNifty तो शार्प फॉल, बड़ा फॉल हमें देखने मिल सकता है। एग्रेसिवली शॉर्ट पोजिशंस हम लोग बना सकते हैं 32,000 के नीचे। 100-150 पॉइंट का स्टॉप लॉस रखना, उससे ज़्यादा मत रखना। नीचे में पॉसिबल है 31,500 और 31,000 तक भी आ सकता है BankNifty. इसमें हम लोग बाइंग तभी करेंगे जब 32,500 के ऊपर सस्टेन करेगा। 32,500 के ऊपर ही आपको बाइंग करना है, वरना आपको अभी फिलहाल वेट एंड वॉच करना है क्योंकि अभी फिलहाल नो ट्रेडिंग जोन में है BankNifty भी। 32,000 से लेके 32,500 ये 500 पॉइंट के रेंज में BankNifty भी कहीं ना कहीं फंसा हुआ है और आपको वेट एंड वॉच करना पड़ेगा। 32,500 के ऊपर बाइंग करेंगे, 32,000 के नीचे हम लोग सेलिंग करेंगे। यहाँ पर आप मैसेजेस देख सकते हो। यहाँ पर मैंने BankNifty का पुट सेल दिया था 360 में, 420 का स्टॉप लॉस दिया था और 270, 220, 160 का मैंने टारगेट दिया था। उसके बाद मैंने ये पुट एग्जिट करवाया 315 पे, आप देख सकते हो। 360 में सेल किया था, 315 में हम लोगों ने एग्जिट किया पुट। और उसके बाद मैंने BankNifty सेल ट्रेड दिया था, future sell trade, conditional trade था, मतलब 32,400 के नीचे सेल करना था और करंट मार्केट प्राइस चल रहा था 32,480 के आसपास। तो कंडीशनल सेल दिया था मैंने, 32,550 का स्टॉप लॉस था, 32,210 का टारगेट दिया था और 32,070 का टारगेट दिया था। 32,278 का लो बनाया, यहाँ पर टारगेट भी अचीव हुआ है, फर्स्ट टारगेट 32,189 का इसने कुछ लो बनाया। तो फ्यूचर्स में हमें काफ़ी अच्छा पैसा आया, प्लस जो हम लोगों ने पुट सेल दिया था उसमें भी इंट्राडे में काफ़ी अच्छा पैसा आया। ये हमारा प्राइवेट ग्रुप है, प्रीमियम ट्रेडर्स ग्रुप। और अगर कल के सेशन में कुछ भी लाइव मार्केट में लेवल्स में कुछ भी चेंजेस हुआ तो मैं आपको Telegram चैनल में बता दूंगा। ये मेरा Telegram चैनल है। प्रीमियम ट्रेडर्स ग्रुप कैसे ज्वाइन करना है उसका भी डिटेल मैंने इसमें दिया हुआ है। और ये Telegram चैनल में आपको ऑप्शंस राइटिंग के ट्रेड्स भी मिलते हैं, ऑप्शंस बाइंग के ट्रेड्स भी मिलते हैं, plus cash level intraday trades भी मिलते हैं, जिसमें आप इंट्राडे में ट्रेड करके 2 से 3 हज़ार रुपये इजीली कमा सकते हो। और आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने BankNifty जो फ्यूचर वाला ट्रेड है वो ये Telegram चैनल में भी दिया था और यहाँ पर भी मैंने मेंशन किया है फर्स्ट टारगेट अचीव।
काफ़ी सारे लोगों ने ये BankNifty का ट्रेड लिया था और उसमें काफ़ी अच्छा पैसा आया है। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो। और अगर आपको डेरिवेटिव ओपन इंटरेस्ट एनालिसिस सीखना है, ऑप्शन स्ट्रैटेजीज सीखना है, ALGO TRADING सीखना है, तो आप हमारे कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हो। इसका भी लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। मोबाइल ऐप का भी लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जो भी आपको प्रॉफिट होता है, प्रॉफिट का सर्टन परसेंटेज आप अपने लर्निंग पे स्पेंड करो, नया स्ट्रैटेजीज, नए कंसेप्ट सीखो, ताकि आपका ट्रेडिंग स्किल इंप्रूव होते रहे और आप एक अच्छे ट्रेडर बन सको। तो अगर आपको सीखना है तो आप हमारे कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हो। और अगर आपको वीडियो और एनालिसिस अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना। Thanks lot for watching the video. See you in the next video.